Congress भले ही क्षेत्रीय पार्टियों को अब जातिवादी पार्टी करार दे रही हो, लेकिन बिहार के संदर्भ में हम देखें तो RJD और Congress दोनों ने ही समय-समय पर एक दूसरे का फायदा उठाया है। Congress ने लोकसभा के चुनाव में तो RJD ने विधानसभा के चुनाव में। नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है। उन्नीस सौ अंठानवे में Congress और RJD के गठबंधन की शुरुआत होती है। उस समय Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष सीताराम केसरी थे और उन्हीं के पहल पर RJD ने RJD से Congress का गठबंधन होता है। उसके पीछे की वजह भी बता दें आपको कि उन्नीस सौ छियानवे में ही बीजेपी ने तब की समता पार्टी और अब की जेडीयू के साथ गठबंधन कर लिया था और काफ़ी अच्छी सफलता लोकसभा के चुनाव में उन्हें मिल भी रही थी। उन्नीस सौ अंठानवे में गठबंधन के बाद लोकसभा का जो चुनाव हुआ उसमें भी RJD और Congress को अच्छी सफलता मिली। RJD ने सत्रह सीटें जीती और Congress ने पाँच सीटें। पर उसके बाद का दौर देखें तो बहुत ज़्यादा, खास तौर पर अगर हम लोकसभा की बात करें तो उन्नीस सौ निन्यानवे में बहुत ज़्यादा सफलता नहीं मिली। RJD सात सीटों पर जीती और Congress चार सीटों पर। इसका असली जो फायदा हुआ इन दोनों दलों को वो दो हज़ार चार के लोकसभा चुनाव में। उस समय तक RJD Congress के साथ रामविलास पासवान की एलजेपी भी साथ आ गई थी और दो हज़ार चार में केंद्र में यूपीए वन की जो सरकार बनी उसमें बिहार का काफ़ी योगदान था। बाईस सीटें RJD ने जीती थी, एलजेपी ने चार सीटें और Congress को तीन सीट मिले थी। उसके बाद दो हज़ार नौ में Congress और RJD अलग-अलग चुनाव लड़े, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। दो हज़ार चार में फिर साथ आए और उन्नीस का जहाँ तक मामला है तो उन्नीस में Congress और RJD ने मिलकर चुनाव जरूर लड़े, लेकिन बिहार के 40 सीटों में से मात्र एक सीट केवल और केवल Congress जीत पाई। इसी तरह से विधानसभा में देखेंगे आप कि उन्नीस में लोकसभा का चुनाव जो हुआ था उसमें गठबंधन की शुरुआत होती है, लेकिन 2000 में जब विधानसभा का चुनाव हुआ तो उस समय दोनों दलों ने अलग-अलग चुनाव लड़ा था। RJD सबसे बड़ी पार्टी बनी, लेकिन बहुमत पाने के लिए उसे Congress की ज़रूरत थी। Congress पूरे RJD पर पूरे चुनाव आक्रामक रही, लेकिन जब सरकार बनाने का समय आया तो Congress ने RJD का दामन थाम लिया। Congress को तब 24 सीटें आई थी, जिसमें से 22 राबड़ी देवी के मंत्रिमंडल में मंत्री बन गए और एक विधायक थे वो विधानसभा के अध्यक्ष बन गए। एक और विधायक को बनाना था, बचे हुए विधायक को, लेकिन वो राज्य मंत्री बनने के लिए तैयार नहीं थे। फिर 2010 में विधानसभा का जो चुनाव हुआ, दोनों पार्टियां अलग-अलग चुनाव लड़ी, दोनों की हालत खराब थी। 2015 में तो महागठबंधन बन गया, जिसमें नीतीश कुमार भी आ गए, RJD Congress के साथ साथ जेडीयू भी, और भारी बहुमत से महागठबंधन की सरकार बनी। 2020 में नीतीश कुमार नहीं थे, लेकिन Congress, RJD और कई अन्य दलों ने मिलकर चुनाव लड़ा और बहुमत के काफ़ी पास आ गए थे। कहने का मतलब ये है कि जब भी सफलता मिली है तो केवल Congress और RJD से ही सफलता नहीं मिली है। 2004 में एलजेपी का साथ मिला था, फिर 2000, 2004 में के लोकसभा चुनाव में और 2015 के विधानसभा चुनाव में नीतीश कुमार का साथ मिला, तो ये पार्टियां क्लिक कर गई। 29 सीटें आई थी 2015 के विधानसभा चुनाव में Congress को। उन्नीस सौ पंचानवे के बाद पहली बार इतनी सीटें आई थी। तो ऐसे में क्षेत्रीय पार्टियों का पूरा सहयोग Congress ने लिया है। जब भी सरकार उनकी बनी है केंद्र में, तो क्षेत्रीय पार्टियां सहयोग के रूप में रही हैं, संख्या बल उनका बढ़ाया है। बिहार में देखें तो 2000 में Congress ने RJD की मदद की। ये सब कहने की बात है कि कौन पार्टी जातिवादी है और कौन गैर जातिवादी है। Congress का एक अलग वोट बैंक हुआ करता था और उस वोट बैंक को Congress खो चुकी है। उसको दोबारा पाने के लिए उसे बीजेपी से लड़ना पड़ेगा डायरेक्ट। और दूसरी बात यह है कि Congress जब गठबंधन में आई तो जाहिर तौर पर उसकी लड़ने वाली सीटों की संख्या कम होती चली गई, इससे वोट परसेंटेज पर असर पड़ा और जो एक संभावना होती है एक बड़ी पार्टी की ज़्यादा से ज़्यादा सीट लाने की, वो कहीं ना कहीं इसमें खो गया। अब राहुल गांधी को लगता है कि क्षेत्रीय पार्टियों के सहारे अब आगे नहीं चला जा सकता है, अपने वजूद पर हमें चुनाव लड़ना चाहिए। इसलिए अब वो क्षेत्रीय पार्टी को जातिवादी पार्टी करार दे रहे हैं और कोई बात नहीं है। हालांकि RJD ने इस पर कड़ा रिएक्शन किया है और ये माना भी है कि जात को कोई नकार नहीं सकता है। अब जितने भी, केवल RJD की बात नहीं, देश में जितने भी क्षेत्रीय पार्टियां हैं वो या तो जात के आधार पर है या भाषा के आधार पर है। तो निश्चित तौर पर क्षेत्रीय पार्टियां अगर मजबूत रहेंगी तो Congress कभी मजबूत नहीं हो सकता है। तो ऐसे में राहुल गांधी को लगता है कि अगर लोकसभा के चुनाव में मतदाता जो हैं वो राष्ट्रीय स्तर पर देखते हैं, वो राष्ट्र के मुद्दे को देखते हैं, देश के मुद्दे को देखते हैं और विधानसभा के चुनाव में राज्य के मुद्दे को देखते हैं। इस आधार पर अगर देखा जाए तो 2024 के चुनाव में अगर Congress अकेले मैदान में उतरती है, क्योंकि उसके पास खोने के लिए बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं, और अगर ये प्रयोग Congress के लिए सफल होता है तो निश्चित तौर पर Congress आगे और भी मजबूत होगी। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।